गाइस, कैसे हो आप लोग? दोस्तों मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं मिस्टर सेल्फ यूनिक। गाइस कैसा लग रहा है मेरा सीरीज आपको सबको कमेंट करके ज़रूर बताया करो कि सर मुझे ऐसा लगा हो, मुझे इस चीज़ में ये डाउट है, कुछ ऐसा रहा करे तो कमेंट करके ज़रूर बताया करो। उससे हमारे पास तक आपका मैसेज आ जाता है और हमें आइडिया लगता है कि आप कितनी दिलचस्पी ले रहे हो इन शानदार टॉपिक्स पे, क्योंकि ये ऐसे टॉपिक्स हैं कि डेफिनेटली इन पे बहुत कम लोग डिस्कस करते हैं। अब नेक्स्ट जो टॉपिक है जिसके बारे में मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ ये भी बहुत ही अच्छा है। क्या कि अगर हम ग्रो तो कर रहे हैं डेफिनेटली हमको स्ट्रक्चर्स में सर इंटरेस्ट नहीं है, स्ट्रक्चर्स में कैलकुलेशन बहुत रहता है, तो मुझे मेरा कैलकुलेशन कॉलेज में सोम मेरा अच्छा नहीं था, rcc अच्छा नहीं था, अगर ऐसा कुछ है आपके साथ तो एक और ऑप्शन देता हूं आपको, that option is called BIM, building information modelling. इसमें कैसे ग्रो कर सकते हो, तो चलिए इस सीरीज को सेकंड पार्ट को समझते हैं कि भाई किस तरीके से बीम के अंदर ग्रो कर सकते हैं। देखो बीम के अंदर एक ग्रो मतलब स्टार्ट करके ग्रो करना, ये अभी हम बता रहे हैं। आगे मैं बताऊंगा कि अगर आपका स्टार्ट हो चुका है और बड़े लेवल पे कैसे ले जाएं, उसका भी अलग टॉपिक है। लेकिन अभी तो मैंने है कि एंट्री हो जाए ना यार, तो एंट्री होने के लिए सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट ये होता है किसी भी लाइक ये कह सकते हो कि इन डिज़ाइन इंडस्ट्री में पहला पावदान यही होता है कि autocad आपका अच्छा होना चाहिए। क्या autocad अच्छा होना चाहिए? autocad में भी आर्किटेक्चर पार्ट खूब बेहतरीन होना चाहिए, जिसमें आपको वास्तु का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, रेरा का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, आपको लाइक बिल्डिंग बाय लॉ का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, किस तरीके से वर्किंग ड्राइंग बनाते हैं, किस तरीके से समेशन ड्राइंग बनाते हैं, इसका बेसिक नॉलेज पूरी तरीके से होना चाहिए। इसके बाद आपको बीम में केवल autocad सफिशिएंट नहीं है, इसके बाद आपको बीम के अंदर पता होना चाहिए एलओडीज़ के बारे में, level of development like LOD 100 क्या होता है, एलओडी 200 क्या होता है, 300, 350, 400। मतलब अगर आपको लेवल ऑफ डेवलपमेंट का अच्छा नॉलेज है तो आपका, क्योंकि ये इसके क्वेश्चंस फिक्स हैं, ठीक है। आपको मैं बोलूँगा कि आप Unique Civil ऐप पर BIM का जो कोर्स है उसके अंदर इंटरव्यू का पहला जो सीरीज है वो ऑन है, मतलब वो फ्री है, तो मैं आपको बोलूँगा कि वहाँ पर जाके देखिएगा। मैंने एक्सप्लेन किया है कि इंटरव्यू में क्या क्या पूछते हैं बीम में, क्योंकि वो तो लगभग डेढ़ घंटे का है। यहाँ पर मैं आपको शॉर्ट में बताता हूँ कि आपको फैमिली का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, revit फैमिली का। revit सॉफ्टवेयर एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसका सबसे ज़्यादा यूज होता है बीम इंडस्ट्री में। तो revit को एक तरीके से घोल के पी जाइए, ठीक है, जैसे आप पुदीना पीते हैं घोल के, वैसे ही revit को घोल के पी जाइए, जिसके अंदर revit आर्किटेक्चर अच्छे से सीखना है, revit स्ट्रक्चर अच्छे से सीखना है, revit एमईपी सीखना है, revit फैमिली अच्छे से सीखना है, revit एस्टिमेशन अच्छे से सीखना है। तो अगर आप कह सकते हो कि जिस तरीके से स्ट्रक्चर्स के अंदर, इंडस्ट्री के अंदर आपको कुछ बनाना है तो सबसे पहले autocad staad.pro आना चाहिए। वैसे ही अगर आपको बीम के अंदर अंदर आना है तो autocad और revit आपके यहाँ पर पूरा का पूरा सेट होना चाहिए। आंख बंद करो, revit की स्क्रीन आपके सामने दिखती रहे, आंख बंद करो, autocad की स्क्रीन आपके सामने दिखती रहे। तो अगर इन चीज़ों का आपका इतना लेवल पर कॉन्फिडेंस है तो इसके बाद जस्ट टू डी क्या होता है, थ्री डी क्या होता है, फोर डी क्या होता है, इन सब चीज़ों के बेसिक्स नॉलेज होनी चाहिए। मेजरमेंट का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, स्क्वायर फीट किसको बोलते हैं, मीटर स्क्वायर किसको बोलते हैं, वर्गज किसको बोलते हैं, एकड़ किसको बोलते हैं, क्योंकि डेफिनेटली यहाँ पर आप पूरी की पूरी प्लानिंग करते हो, ठीक है, किस तरीके से मॉडल एग्जीक्यूट होगा उसकी ये इंडस्ट्री है। बीम इंडस्ट्री को अगर आसान भाषा में बोलूँ तो क्या बोलते हैं इसको, जो कुछ एग्जीक्यूट हो रहा है मतलब होने वाला है उसको सब कुछ डिजिटल प्लेटफॉर्म पे करके देख लेना। तो जो एग्जीक्यूट होने वाला है उसको डिजिटल प्लेटफॉर्म पे करके देखने के लिए आपकी इमेजिनेशन पावर अच्छी होनी चाहिए। तो इसके लिए आपको कई ढेर सारे इंटरव्यू से मिलेंगे कि ऑर्थोग्राफिक ड्राइंग्स बना के दिखाओ। ऑर्थोग्राफिक ड्राइंग मतलब एक टेबल है, उस टेबल के ऊपर एक, एक बुक रखी हुई है, तो एक चेयर है उसके ऊपर एक बुक रखी हुई है, उसका फ्रंट व्यू कैसा होगा। अभी हाल ही में एक लड़का था, उससे एक इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा गया था इसी से रिलेटेड, मतलब कि ऑर्थोग्राफिक ड्राइंग्स में ही, कि एक टेबल है, उस टेबल के ऊपर लैंप रखा गया, उसका फ्रंट व्यू बना के दिखाओ, ठीक है। कंपनी बहुत अच्छी कंपनी थी, ये क्या बोलते हैं सैनव्यू, I think सैनव्यू कंपनी थी, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो समझ सकते हो कि बीम के अंदर आपको बहुत ही ज़्यादा विजुअलाइजेशन आपका स्किल अच्छा होना चाहिए। आपका ये पता होना चाहिए कि यार यहाँ पर किस तरह की एक रेलिंग्स बना दूँ कि ये थोड़ा अलग हो जाए, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं अपार्टमेंट बना रहा हूँ, क्योंकि अपार्टमेंट तो हर जगह पे है, आपको कोई क्यों पूछेगा, आपको कोई इसलिए पूछेगा कि कुछ यूनिक करते हो आप अपार्टमेंट में। देखो हर एक चीज़ का एक यूएसपी होता है, यूनिक सेलिंग पॉइंट होता है, ठीक है। मेरी भी यूएसपी हो सकती है कि मैं बहुत ही आसान भाषा में कोशिश करता हूं आप तक कंटेंट लेके आऊं, ठीक है। मैं भी बोल सकता हूं बहुत बड़े बड़े लैंग्वेज, मेरी भी इंग्लिश थोड़ी बहुत अच्छी है तो, लेकिन मुझे क्या होता है कि आपके ब्रेन तक मेरी बात न पहुँचे तो फिर मतलब नहीं है। कुछ मेरी मिस्टेक्स है जिसमें थोड़ा फास्ट बोलता हूँ, ये मेरी मिस्टेक्स है, कोशिश करता हूँ स्लो करूँ, डेफिनेटली वो धीरे धीरे अपने आप सही होता है। तो कुल मिला के आपको एलओडीज़ का अच्छा नॉलेज, टू डी थ्री डी अच्छे नॉलेज होना चाहिए, parametric non parametric families, Revit में एस्टिमेट किस तरीके से करोगे, revit में revit स्ट्रक्चर में थ्री डी मॉडलिंग किस तरीके से करोगे, स्कैन टू बीम क्या होता है, बी I am three sixty क्या होता है, इन सब के बारे में सब मैं यूट्यूब पर डाल चुका हूँ। आप अगर Skills गुरुकुल चैनल जो अपना है उस पर अगर जाओगे तो सब मैंने एक्सप्लेन कर रखा है, स्कैन टू बीम क्या होता है, पॉइंट क्लाउड क्या होता है, स्कैनर क्या होता है, लेजर स्कैनर क्या होता है, बी I am three sixty क्या होता है, कैसे वर्क करता है, लोकल क्लाउड किस तरीके से बनाते हैं, क्लाउड पे कैसे वर्क करते हैं बीआईएम के अंदर, ये सब जनरल क्वेश्चंस हैं जिस पर लोग ज़्यादा फोकस करते हैं। अगर इन सब चीज़ों का आपने नॉलेज ले लिया, आप बोलो सर आपने तो बोला कि अभी स्टार्ट करना है और ये सब, यस अगर स्टार्ट करना है तो एटलीस्ट इनके बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए कि ग्रो करने के लिए कि भाई, क्योंकि इंटरव्यू में क्या आपसे पूछा जाएगा, यही सब पूछा जाता है। इसके बाद आपसे कंपोनेंट्स किस तरीके से बनाते हैं, revit के जो फाइल फॉर्मेट्स हैं, ये फाइल फॉर्मेट्स कौन कौन सी होती है, आरबीटी क्या होती है, आरएफटी क्या होती है, तो ये अलग अलग फाइल फॉर्मेट्स के क्या यूजेज हैं, इसके बारे में नॉलेज होना चाहिए। तो these are the basics अगर आपको क्लियर है तो बिलीव करिए कि बीम के अंदर बहुत ही अच्छा, अगर हाँ इंस्केप, इंस्केप सॉफ्टवेयर अगर आपको अच्छा नॉलेज है, क्योंकि इंस्केप बहुत ही अच्छे से इंस्टॉल हो जाता है आपके revit के अंदर, क्योंकि revit का जो आप रेंडर क्वालिटी देखोगे कहीं ना कहीं वो लो है कंपेयर टू इंस्केप, तो revit सॉफ्टवेयर के अंदर ही इंस्केप प्लगइन को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लोगे तो आपकी रेंडर क्वालिटी बढ़ जाएगी। ट्रीज हैं, मतलब थोड़ा सा ऐसे कि आपको दिखाना पड़ेगा ना कि एग्जैक्टली यहाँ पर एक ट्री लगा दिया, यहाँ पर एक, एक पेड़ लगा दिया, यहाँ पर एक लाइक रोड दे दिया, तो ये सब कंपोनेंट्स अगर आप ऑटो revit के अंदर लगाते हो तो आपके सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन मैच नहीं करती, हैंग करने लगता है। ये सारी चीज़ें इंस्केप के अंदर लगाना बड़ा ही आसान है। तो इंस्केप सॉफ्टवेयर का अच्छा नॉलेज होना चाहिए। तो क्यों? क्योंकि भाई ओवरऑल तो आपको पोर्टफोलियो ही आपका सिलेक्शन दिलाता है। बीम में मैं हमेशा बोलता हूँ, पहली क्लास में बोलता हूँ कि अगर आपका रिज्यूम इंप्रेसिव है, अगर आपका कवर लेटर अच्छा है और पोर्टफोलियो अच्छा है, तो ये समझिए कि शॉर्टलिस्टिंग आपका वहीं पर क्लियर हो जाता है। और इसके बाद अप्लाई करने के कुछ मेथड्स हैं, जैसा कि मैं आप सबको बोलता हूँ कि बीम के अंदर अप्लाई करने के लिए आपको कम्युनिकेशन का अच्छा नॉलेज होना है, मतलब कम्युनिकेशन आपकी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि बीम मैक्सिमम एमएनसी यूज करती हैं, ठीक है। तो जो एमएनसी होंगी उनके फॉरेन के भी काम आते होंगे, ठीक है। तो फॉरेन के क्लाइंट से कैसे बात करना है, फॉरेन के जो इंजीनियर्स हैं उनसे कैसे आप वर्बली बात करोगे, तो ये डेफिनेटली आपको पता होना चाहिए। इसलिए इस इंडस्ट्री में कम्युनिकेशन, revit और autocad अगर अच्छा है तो आप एंट्री कर जाओगे। थोड़ा सा और अच्छा करने के लिए स्कैन टू बीम सीख लो, और आप सीख लो बी I am three sixty के बारे में सीख लो, एल ओ डीज़ के बारे में सीख लो, two D three D four D क्या होता है इनके बारे में जनरल इन्फॉर्मेशन ले लो। अगर ये सब आपको पता है तो बीम के अंदर इंटरव्यू भी बहुत आसान होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर सबसे बड़ा चीज़ होता है रेंडर क्वालिटी, जो कि आपकी प्रैक्टिस से आ जाएगी, और उसके बाद ज़्यादा टेक्निकल नहीं होता है। इसलिए अगर आपका टेक्निकल वीक है तो बीम के अंदर ट्राई करो, आपका करियर अच्छा हो जाएगा। हाँ, अगर अभी स्ट्रक्चर्स पर जा रहे हो, क्योंकि देखो revit बीम के अंदर भी ना बहुत अलग अलग प्रोफाइल्स हैं। मैं अभी जिस प्रोफाइल के बारे में एक्सप्लेन कर रहा हूँ ये है revit मॉड्यूलर के प्रोफाइल पे, या फिर बीम मॉड्यूलर के प्रोफाइल पे, या फिर थ्री डी मॉड्यूलर, सब एक ही है, ठीक है। थ्री डी मॉड्यूलर, बीम मॉड्यूलर, इनकी प्रोफाइल्स की मैं बात कर रहा हूं। अगर आप थ्री डी स्ट्रक्चरल मॉड्यूलर पे जाओगे तो आपको लैपिंग का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, आपको जोन का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, कॉलम में रेनफोर्समेंट किस तरह, क्योंकि revit स्ट्रक्चर में क्या करते हो आप, जो autocad में टू डी डिटेलिंग सब तक करते थे, अब मार्केट का ट्रेंड बोल रहा है कि थ्री डी में डिटेलिंग करके दिखाओ। तो थ्री डी डिटेलिंग किस पे करते हैं? revit पे, tekla पे और क्या बोलते हैं एडवांस steel पे। लेकिन सबसे अच्छा सॉफ्टवेयर जो ईजी सॉफ्टवेयर बोलूंगा वो revit रहता है और tekla रहता है। अभी आपको स्टार्ट करना है इसलिए बोलूंगा revit से स्टार्ट करो, revit बेस्ट आपको बिगनर के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। तो रेनफोर्समेंट किस तरीके से दोगे, लैपिंग किस तरीके से दोगे, वहां पर एलडी को कैसे कैलकुलेट करेंगे, उसका बीबीएस किस तरीके से निकालेंगे, आपको फुटिंग का, कॉलम का, बीम का, स्लैब का, चारों का आपको अगर आप एक सिविल इंजीनियर हो तो बीबीएस निकालना आना चाहिए, आप चाहे जिस इंडस्ट्री में हो, चाहे स्ट्रक्चर्स में हो, चाहे बीम में हो, लेकिन ये आपको आना ही आना चाहिए। तो अगर ये आप जानते हो तो आपके लिए प्लस पॉइंट है ये। तो इतनी चीज़ें अगर आपको आता है तो आप बिलीव करिए बीम के अंदर बहुत आराम से आपका एंट्री हो जाएगा, स्ट्रक्चरल मॉड्यूलर के प्रोफाइल पे, थ्री डी मॉड्यूलर के प्रोफाइल पे, या फिर बीम कोऑर्डिनेटर के प्रोफाइल पे, या फिर बीम मैनेजर की प्रोफाइल पे भी अगर एक्सपीरियंस है तो। इसके आगे भी अलग अलग प्रोफाइल्स हैं जिसके बारे में आगे कभी डिस्कस करूंगा। अभी मेरा मेन उद्देश्य ये है कि जो लोग अभी अभी पास आउट हुए हैं या फिर जो जो अभी तैयारी कर रहे हैं, जो भी अपने जॉब में, जिस जॉब में है उस जॉब में कंफर्टेबल नहीं है, वो लोग कैसे एंट्री कर सकते हैं। तो भाई लोग, आप लोग को कुछ भी नहीं करना है, Unique Civil ऐप पर जाइए, वहाँ पर मुश्किल से फाइव हंड्रेड रुपीज़ का autocad का कोर्स है, वहाँ से ले सकते हैं। revit का course two thousand, I think two thousand rupees का कोर्स है, मतलब दो ढाई हज़ार रुपये आप इन्वेस्ट करके आप अच्छा नॉलेज गेन कर सकते हो, अच्छी Skills गेन कर सकते हो, और साथ ही साथ इससे आपको फिक्स है कि आप इंटरव्यू क्रैक कर लोगे, इसकी गारंटी मैं देता हूँ। Thank you so much for watching this video, hope you like this.
जय हिंद, जय भारत। अगर आपको कुछ डाउट्स आ रहे हैं, आपको कुछ ये, ये एपिसोड अच्छे लग रहे हैं तो कमेंट करके अपनी राय दिया करो यार, क्योंकि आपकी राय से बहुत कुछ क्लियर होता है। Thank you so much.